आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, जो भी Kanpuruniversity से स्टूडेंट है वो ध्यान से सुन ले, कान खोल के सुन ले। मैं बोल रहा हूं कि Bsc 3rd year वालों के लिए Chemistry का थर्ड पेपर है, तो 2021 में आने वाले क्वेश्चन है। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% ला सकते हैं। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको यहां से कुछ बाहर देखने को नहीं मिलेगा एग्जाम 2021 में। और जो क्वेश्चन बता रहा हूं इन क्वेश्चनों को रट लेना, और मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई नहीं है, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है, समझ रहे हो। बस यही सारे के सारे सारे क्वेश्चन जो इंपोर्टेंट है, आप इनको याद करके जाएंगे। यहां बोला गया है श्रेणीकरण तरंग समीकरण। पहले क्वेश्चन को अपने बुक नोट्स गेस पेपर टिक लगा सकते हैं। यदि आपके पास बुक नोट्स गेस पेपर में प्रॉब्लम हो रही है पढ़ते हुए, तो हमारे नोट्स को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है। यहां बात करने वाले हैं हम श्रेणीकरण तरंग समीकरण के बारे में। तो श्रेणीकरण तरंग समीकरण होती क्या है, तो याद रखिए जो श्रेणीकरण तरंग समीकरण है उसको, उसमें एक क्वेश्चन लॉन्ग में क्वेश्चन बनता है। किसमें बनता है? ये लॉन्ग में क्वेश्चन बनता है। लॉन्ग में क्वेश्चन बनने के बाद शाई और शाई के महत्व के बारे में पूछ लेता है। श्रेणीकरण समीकरण क्या होती है उसके बारे में साथ ही साथ इसको भी पूछ लेता है तथा इसका भी वर्णन करिए, तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनता है, ठीक है, वरना ये शॉर्ट में बनेगा। उसके बाद में आता है हुक का नियम, ये भी आपको शॉर्ट में मिलने वाला है, शॉर्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, हुक का नियम का वर्णन करिए। उसके बाद में आता है valence bond theory, molecular orbital theory. इनमें से दो में से एक क्वेश्चन आपको लॉन्ग में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। मेरे दोस्तों इसमें लॉन्ग में एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा, या फिर पूछ लेगा बैलेंस बॉन्ड थ्योरी की सीमाएं, लिमिटेशन क्या होती हैं, ठीक है, लिमिटेशन पूछ लेगा। या फिर पूछेगा आपसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, मतलब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी का सीओ और ऑक्सीजन के अणु का ऑर्बिटल की रेखांकित सहित ऑर्डर, आपको बॉन्ड ऑर्डर निकालना है। क्या निकालना है भाई? बॉन्ड ऑर्डर निकालना है, ठीक है, बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर भी आपको ज्ञात करना है इसका, समझ में आ रहा है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। जो जो आपको बता रहा हूँ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो होता है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी होती है, इसको आपको डायग्राम बनाना होता है, ठीक है, उसकी पूरी सिद्धांत के बारे में बताना होता है। साथ ही साथ ऑक्सीजन या फिर O2 या फिर कार्बन डाइऑक्साइड पूछ लेगा, इसका डायग्राम बनाइए। तो आपको डायग्राम इस प्रकार से जो बनता है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में, उस प्रकार से आपको बना के आना है, ठीक है, दो तीन डायग्राम बनते हैं उसको बना के आना है। साथ ही साथ उसके बॉन्ड ऑर्डर कितना निकल के आता है ये भी आपको दिखाना है। तो यहां से एक क्वेश्चन 100% एग्जाम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे आता है बोहर का सिद्धांत की सीमाएं। बोहर का सिद्धांत क्या था और उसकी सीमाएं क्या थी, लिमिटेशन क्या थी, ये सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में 2021 में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कॉम्पटन इफेक्ट क्या होता है, इसको भी याद करेंगे। और साथ ही साथ आप जानते हैं हाइब्रिड ऑर्बिटल्स जिसे हम कक्षक कहते हैं, संकरित कक्ष, ठीक है, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बोला जाता है, तो इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अवरक्त स्पेक्ट्रम क्या होता है। अवरक्त स्पेक्ट्रा जिसे बोला जाता है आईआर स्पेक्ट्रा, इसको आपको याद करके जाना, ये क्वेश्चन आपको मिल जाता है। और अवरक्त जब स्पेक्ट्रा पढ़ेंगे इसमें दो पॉइंट आपको देखने को मिलते हैं, एक होता है आपका परमाणु स्पेक्ट्रम, दूसरा होता है <clears throat> आणविक स्पेक्ट्रम, मॉलिक्यूलर जैसे स्पेक्ट्रम बोला जाता है, एक एटॉमिक स्पेक्ट्रम, मॉलिक्यूलर स्पेक्ट्रम। इन दोनों में आपको क्या करता है, इन दोनों में बहुत बड़ा संबंध होता है।
ये पड़ोसी भाई भाई का संबंध वही होता है ना, वही वाला संबंध होता है। इन दोनों को अच्छी तरीके से आप याद करेंगे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है एग्जाम 2021 के एग्जाम के लिए, तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे और मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या बन जाता है, वो बन जाता है संकरण क्या होता है। तो संकरण हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, एसपी संकरण, एसपी टू संकरण, एसपी थ्री संकरण, जितने भी संकरण है, आप थर्ड ईयर में है तो आपको कम से कम छह संकरण को याद करना होगा और छह संकरण जो हाइब्रिडाइजेशन होते हैं, छह हाइब्रिडाइजेशन को अच्छी तरीके से याद करके उनकी डिफरेंस को लिखना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है रंजक, आप सॉरी रमन होता है, तो रमन स्पेक्ट्रम क्या होता है, रमन प्रभाव क्या होता है और रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है। ये तीनों यदि क्वेश्चन एक साथ पूछे जाते हैं तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनते हैं, ठीक है। इस प्रकार से कहेगा कि रमन स्पेक्ट्रम क्या होता है, रमन स्पेक्ट्रम का प्रभाव क्या है, इफेक्ट के बारे में बताइए और उनके स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में वर्णन करिए। तो आपको ये पूरा लॉन्ग में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। बल नियतांक पर टिप्पणी, देखिए टिप्पणी लिखेंगे, आप ये बताएंगे कि बल नियतांक क्या होता है, ये आपको ठीक है, फोर्स जो कांस्टेंट होता है उसके बारे में आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है परासरण दाब के मापने की विधि क्या होती है, इसको याद करेंगे। उसके बाद में क्वांटम दक्षता इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, साथ ही साथ क्वांटम संख्या भी आपसे पूछ लेता है। क्वांटम संख्या, स्पिन क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या, चार प्रकार की जो क्वांटम संख्या होती है चारों को आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन अब पूछता है आपसे कृष्ण का विकिरण क्या होता है, ब्लैक बॉडी रिडक्शन कह सकते हैं, रिडक्शन होता है। तो ब्लैक बॉडी रिडक्शन का मतलब क्या होता है, जिसे कृष्ण का विकिरण बोला जाता है। इस क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से याद करेंगे। मैं आशा करता हूं कि आप सारे के सारे क्वेश्चन अपने बुक में, नोट्स में, टिक में लगाते होंगे और अच्छे तरीके से आप याद करके जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बन जाए, एग्जाम 2021 में एग्जाम होना निश्चित है, चाहे कोरोना आए या फिर कुछ भी आए, आपका एग्जाम नहीं टलने वाला है। आस्टीन का प्रकाश रासायनिक तनुता का नियम आपको याद करके जाना है, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनना है, हिमांक के अवनमन में विलयन के अणुभार का जो निर्धारण होता है वो किस प्रकार से होता है, ये क्वेश्चन आप याद करेंगे। प्लांक का जो विकिरण क्वांटम सिद्धांत है इसको आप याद करके जाएंगे, साथ ही साथ विद्युत चुंबकीय विकिरण के बारे में भी आप याद करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद में आता है वैद्युत द्विध्रुवण क्या होता है, इसको आप याद करेंगे। क्यूरी वाइल्स नियम क्या है, इसको आप याद करेंगे। चुंबकीय आघूर्ण किस प्रकार आयुध इलेक्ट्रॉन संबंधित होते हैं, मैं ऊपर बता चुका हूं तो यहां याद नहीं करना है। संदीप्ति क्या होती है, इसको याद करेंगे। उसके बाद में आता है देखिए ऊष्मीय अभिक्रिया क्या होती है, याद करेंगे। प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है, याद करेंगे। और सारे के सारे क्वेश्चन तुरंत पेपर होते ही उसका सोल्यूशन मैं आपको डाल दूंगा ताकि आप अच्छे नंबर से पास हो जाएं और आपको ये पता चल जाए कि suraj raj sir ने जो हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे वो आए या फिर नहीं, वो सारे आते हैं, चिंता मत करो, सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है राउल्ट नियम। राउल्ट का नियम क्या है ये आप देखेंगे। उसके बाद में आता है संपरासरणी विलयन क्या होता है, इसको आप याद करेंगे। साथ ही साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो आता है प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या होता है, इस क्वेश्चन को भी आप याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है जो लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का वो है इस क्वेश्चन को आप जरूर याद कर लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेवर्ड का नियम और वीरिया का नियम, ये दोनों नियम है जो छोटे-छोटे होते हैं, जो शॉर्ट में आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए लाइक करके दोस्तों को शेयर कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।